नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक विशेष मुद्दे पर बातचीत करेंगे। जनता जनार्दन ने Pathaan मूवी को हिट बना दिया है। हिट भी एक अनप्रेसिडेंटेड किस्म का हिट। मूवी के रिलीज के पहले बहुत सारे घटनाएं हुई थी फिल्म की जिंदगी में और उसके मुख्य किरदार Shah Rukh Khan की जिंदगी में भी। इन सब के बावजूद, एक सस्टेन्ड पॉलिटिकल कैंपेन के बावजूद फिल्म इतनी बड़ी हिट क्यों हुई, इसको हम लोग आज समझने की कोशिश करेंगे। इस बात को समझाने के लिए मेरे साथ हैं सुपर्णा शर्मा, जो बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं। एशियन एज अखबार की आप रेसिडेंट एडिटर थीं। सिनेमा पे लगातार काफ़ी अरसे से लिखते आई हैं, फिल्मों में रुचि है सुपर्णा जी।
जी।
सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे अ, आपके साथ बात करने की।
जी। आ, आपका मैंने रिव्यू पढ़ा रोलिंग स्टोन मैगजीन में, ए, वेबसाइट में।
जी।
मैगजीन माफ़ करिएगा, मुंह से गलती से निकल आता है क्योंकि आ, हाँ, मैगजीन दिमाग में है।
हाँ, हाँ। <laughs> वो है मैगजीन ही सबके माइंड में। राइट, राइट।
तो रोलिंग स्टोन में आपका रिव्यू आया जिसमें ये साफ स्पष्ट होता है कि आपको फिल्म खास पसंद नहीं आई।
जी।
आ, मेरे को भी फिल्म काफ़ी पसंद नहीं आई। इनफैक्ट मैं तो मतलब एक सिर के बजाय दो सिर लेके बाहर निकला था, क्योंकि उतनी लाउड किस्म की इनकोहेरेंट वायलेंट फिल्म मेरे को पसंद नहीं आती है।
जी।
खैर, हमारे और आपके विचार इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट ये है कि इस देश की जो जनता जनार्दन है वो इस फिल्म को दोबारा से अपनाए हैं, बॉलीवुड को अपनाए हैं और Bollywood back again into the race after. ऐसा लग रहा था कि जैसे साउथ इंडिया की फिल्मों ने बॉलीवुड पे पूरा एक तरह से मतलब छा गई थी, बिल्कुल।
छा गई थी जैसे, हाँ, उनको डोमिनेट कर रहा था बॉलीवुड को।
तो मुझे सबसे पहले तो ये समझना है कि एज अ फिल्म क्रिटिक आपको क्या लगता है कि ये फिल्म इतनी बड़ी हिट क्यों हुई? क्या जादू है, मैजिक क्या है?
<laughs> मैजिक है जी Shah Rukh Khan, that Is the, इसका magic actually literally is Shah Rukh Khan.
ji.
और फोकस भी अभी पूरा जो, अ, जो बात चल रही है, अ, Pathaan की कि क्यों इतना, इतना बड़ा हिट है, it's all focus is on Shah Rukh Khan.
जी।
मैं उसमें दीपिका पादुकोण को भी जोड़ूंगी Because, अ, उनकी बात इतनी नहीं हो रही, बट I think उनका Shah Rukh Khan के साथ जो हुआ वो थोड़ा लंबे अरसे तक वो टॉर्चर जो इस सरकार ने किया उनके साथ, वो I think 2015 से टू, अ, से शुरू हुआ जब उन्होंने इंटॉलरेंस की बात कही।
बिल्कुल। हम्म। जी।
अ, दीपिका पादुकोण के साथ शुरू हुआ 2000 बीस में जब उन्होंने जेएनयू में जाके खड़ी हुई जनवरी में और फिर 19 राइट हाँ और फिर सितंबर में उनको जब नारकोटिक्स में बुलाया गया तो उनका भी I think correct उनको बुलाया गया था इंटेरोगेशन और व्हाटएवर के लिए भी।
जी। जी। 2019 की बात की बात कर रही हैं। जी। Sushant Rajput case के समय में भी उनका नाम उछाला गया था। जी जी। तो एक तरह से शाहरुख खान तो देशद्रोही हो ही गए थे क्योंकि वो पहले नंबर पे मुसलमान थे, दूसरे नंबर पे उन्होंने इनटॉलरेंस के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, जो उस समय उठाई थी जब सबसे पहले इस सरकार द्वारा माइनॉरिटीज़ को टारगेट करना शुरू किया गया था।
जी।
उस समय उन्होंने मतलब लिंचिंग शुरू हो गई थी।
लिंचिंग्स। हाँ जी।
सेम चीज़ दीपिका पादुकोण को भी फेस करना पड़ा था कि तो उनकी भी लिस्टिंग हो गई थी, ये राष्ट्र, ये एंटी नेशनल हैं, टुकड़ा टुकड़ा गैंग, एग्जैक्टली आपने बहुत सही।
टुकड़ा टुकड़ा गैंग।
तो एक तरह से कैप्टन और वाइस कैप्टन थे टुकड़ा टुकड़े गैंग के।
बिल्कुल। जी।
जी।
तो और ये फिल्म में के ये दो स्टार्स हैं।
उस हाँ और फिर उसके बाद वो गाना को लेके कि यहाँ से सैफरन कलर को हटाया जाए या नहीं हो सकता।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। जी, तो
फिल्म रिलीज हुई, सैफरन कलर वहीं रहा।
बिल्कुल, बिल्कुल। I mean I think film में मुझे फिल्म जैसे आपने बोला अच्छी नहीं लगी, बट फिल्म में बहुत सारे मोमेंट्स हैं, आपने भी देखे होंगे, जो विद जो ऑलमोस्ट पॉलिटिकल हैं, जिसमें एक मैसेज है to the audience.
जी।
And I think film hit इसीलिए हुई है कि सब कुछ होने के बावजूद ए वन आई थिंक कि शाहरुख खान के लिए जो जो इस कंट्री में जो लव है, not in only in this country but across the world.
hmm.
मैं अभी पिछले साल मोरक्को में गई थी, वहां पे भी लोग सड़कों पे भी आप जा रहे हो तो बोलते हैं इंडिया, उसके बाद बोलते हैं Shah Rukh Khan, you know सो
जैसे शायद सत्तर के दशक में राज कपूर के बारे में एक तरह से आउटसाइड इंडिया जो अपील था, आपको याद होगा?
सत्तर साठ।
हाँ, सब लेट सिक्सटीज अर्ली सेवेंटीज।
सत्तर तो बच्चन का दशक।
हाँ मेरे हाँ हाँ late sixties early seventies.
Right, हाँ।
उस समय असल में सत्तर की दशक बात करें क्योंकि उस समय सिनेमा की खबरें बड़ी देर से आती थी। मैं एक छोटे शहर में बड़ा हुआ था तो वहाँ पे और देर से आती थी।
हाँ। <laughs>
सो, आपने पॉलिटिकल बात की इस फिल्म की, तो दो मेरे को सबसे अहम पॉलिटिकल पॉइंट्स मेरे को नजर आए।
हाँ।
एक ये एक डायलॉग है कि Pathaan को रहना होगा, Pathaan जा नहीं सकता क्योंकि Pathaan हर एक को बांध के रखता है। और दूसरा, उस फिल्म के अंत में जब सब कुछ निपट गया है तो वो जो रेल, जो ट्रेन जिसके ऊपर एक मेजर एक्शन सीक्वेंस हुआ था, उसके टूटी फूटी हालत में, खुद चोट खाए हुए हालत पे सलमान खान और शाहरुख खान के कैरेक्टर्स वहां बैठ के बात कर रहे हैं और बैठकर तीस साल हो गए भाई, अब रिटायर करना चाहिए, लेकिन अल्टीमेटली कंक्लूड करते हैं ये भी नहीं अलाउ होगा, ये भी नहीं चलेगा, ठीक वो भी नहीं चलेगा और ये भी नहीं चलेगा, तो भाई हम ही लोगों को करते रहना पड़ेगा क्योंकि देश का सवाल है।
करेक्ट। Shah Rukh Khan. हम्म। करना पड़ेगा। राइट, राइट।
तो मेरे ख्याल से ये एक सीरियसली डायलॉग बोला गया और दूसरा जो है मजाक में बोला गया, लेकिन यही है कि दो एक्टर जो पिछले करीब तीस साल से सिनेमा को डोमिनेट कर रहे हैं और जो सिग्निफिकेंटली तीन डोमिनेंट खान्स में से दो हैं, वो बोल रहे हैं कि हमको अभी भी और करते रहना पड़ेगा और उसमें ऑडियंस की ताली पड़ जाती है।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल से ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
बहुत इस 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 फिल्म में ऐसे वो ऐसे जैसे कोडेड मैसेजेस हैं <laughs> टू टू फैंस और ऑडियंस को uh, जैसे उन्होंने कलकत्ता में भी शाहरुख खान ने फिल्म की रिलीज से पहले बोला uh, Pathaan अभी जिंदा है जो एक्चुअली टाइगर का uh, सलमान खान का डायलॉग है तो पर उन्होंने बोला अब फिर उन्होंने कल परसों एक चैट किया उसमें भी उन्होंने बोला कि किसी ने बोला आप इंटरव्यू नहीं दे दिया और समथिंग और उन्होंने बोला शेर तो इंटरव्यू नहीं देते।
जी। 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 सही, जो टाइगर सलमान सलमान खान का जो सिग्नेचर डायलॉग है।
अब उसका भी लोग मतलब क्या निकाल रहे हैं कि किसकी बात कर रहे हैं वो तो वो ये डबल मैसेजिंग बहुत इंटरेस्टिंगली इस फिल्म में उन्होंने दिया है और वो जो आप खासकर कि वो जो जोड़ने वाली बात है Pathaan जोड़ के रखेगा I think that वो वो अपील की है कहीं ना कहीं ऑडियंस को but I want to go थोड़ा सा पहले ये फिल्म हिट सिर्फ इसीलिए हुई है कि ये दिस सरकार इतने सालों से एक इंडिया का जो लव अफेयर है with Bollywood we are in love with Bollywood we love Bollywood stars we love ये जो मेक बिलीव फिल्में हैं जिसमें हम अपने आप को गुम you know हम गुम जाते हैं इन फिल्मों में।
हम्म। जी। hmm. हम्म।
उसके बीच में उस लव अफेयर के बीच में ये सरकार आई इतने साल।
हम्म।
कुछ कुछ करके you know ये ड्रग्स लेते हैं ये ये करते हैं। सुशांत सिंह राजपूत के केस में इतना बैटर किया they drag so many people into jail into उसके बाद you know I mean case पे case Shah Rukh Khan son also they but इस इस सब का निकला कुछ नहीं है। कुछ देर इज़ नो मैं सुशांत सिंह राजपूत का केस का कुछ नहीं हुआ है। आप कंगना रनौत को पुश करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं। तो हाँ हाँ तो आई थिंक ये एक जवाब है कि leave our films our Bollywood alone you know
अक्षय कुमार को प्रमोट कर रहे हैं। मेरे ख्याल से ये जो सवाल है, ये जो पॉइंट है, ये जो डायरेक्शन है कि लीव बॉलीवुड अलोन, मेरे ख्याल से सबसे अनइक्विवोकली दिसंबर के महीने में जब कलकत्ता में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का जब इनॉग्रल हो रहा था, तो उसमें अमिताभ बच्चन को बुलाया गया था उसको रिलीज़ मतलब उसको इनाग्रेट करने के लिए, और उन्होंने एक बहुत लंबा प्रिपेयर्ड भाषण दिया था जो जया बच्चन के हिसाब से तीन साल से उनके दिमाग में पक रहा था, लेकिन आए नहीं थे। वो बोली थी कि वो आए नहीं थे क्योंकि कुछ ना कुछ बीमारी हो जाती थी। बेसिकली बोले थे कि शायद उनको डाउट हो रहा था बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए। अल्टीमेटली आके बोले बिल्कुल तैयारी के साथ, और उसमें रिसाउंडिंगली उन्होंने ये बात बोला कि कल्चरल इंटरप्रिटेशंस और हमारे नैरेटिव्स को आप पॉलिटिकली उसको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश मत करिए। ऐतिहासिक जो फिल्म बन रही है, इतिहास को उन्होंने एग्जैक्टली हुआ हिस्टोरिकल जिंगोइज्म, मतलब इतिहास के नाम पे जिस तरह की फिल्में हो रही हैं उस तरह की फिल्में ना बनाइए।
हम्म। जी।
ठीक उसके कुछ ही दिनों के बाद, मतलब मेरे ख्याल से दो सप्ताह या तीन सप्ताह से कम पीरियड में भारतीय जनता पार्टी का नेशनल एग्जीक्यूटिव का मीटिंग हुआ था, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को स्पष्ट मैसेज देते हैं कि सिनेमा के कंटेंट को लेके आप लोग कुछ मत बोलिए।
हम्म।
इसी बीच में बेशरम दुनिया को लेके, उसमें से सैफरन रंग हटाने को लेके बहुत बड़ा मेजर कंट्रोवर्सी हुआ था।
हम्म।
तो ना बात हुई शाहरुख खान की मोदी जी के भाषण में, ना बात हुई सैफरन हटाने की बात हुई, लेकिन एकदम से जो कुछ प्रोटेस्ट था वो डाई डाउन कर गया। सैफरन उस गाने में उतना ही प्रोमिनेंट है जितना जब रिलीज हुआ था। मैं तो उस गाना का जब शुरू हुआ तो यही देख रहा था कहाँ कहाँ है, कोई कटा है या नहीं कटा है, कोई कलर चेंज हुआ है नहीं, डिजिटली मैनिपुलेट हुआ है, लेकिन मुझे कहीं नज़र नहीं आया डिजिटल मैनु, अगर हुआ हो तो मेरे नज़र से मिस कर गया, लेकिन मेरे को वो ऑब्जेक्शनेबल रंग दिखाई दिया, कोट एंड कोट ऑब्जेक्शनेबल।
करेक्ट। नहीं, नहीं हुआ।
तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है because of a fight back from Bollywood led by Amitabh Bachchan. आपको क्या ऐसा भी आपको लगता है?
Fight led by Amitabh Bachchan तो मैं नहीं मानूँगी, बट उनका I don't think वो इतने साल उन्होंने कुछ भी नहीं बोला है, वो बल्कि बहुत ही अलाइंड रहे हैं इस सरकार के साथ।
हम्म, बिल्कुल
तो बट उनका बट अमिताभ बच्चन का to get on to a stage, a stage that was that is with Mamata Banerjee, तो वो भी उनके आसपास कौन है वो भी you know, सो उनका ये बोलना is really really significant because he is like the the Bhishma Pitamah of
बिल्कुल। और उसमें उस भाषण में उन्होंने फिल्म censorship की बात की, उन्होंने किन किन चीज़ों की बात की, उनके जो भाषण का जो कंटेंट है उसको आप एनालाइज करिए तो अलग अलग चीज़ों पे बात की, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ऑन सिनेमा के ऊपर बात की।
हाँ। जी। करेक्ट। वो उन ही गोज वो डेकेड बाय डेकेड उन्होंने अ, अ, उस उस पूरी स्पीच में बोला है।
बिल्कुल बिल्कुल पूरे, हाँ।
और और see he is a very lit lit he is a literary man, वो लिखते भी हैं, वो हरिवंश राय बच्चन के you know he is the son of, so he he is वो इतनी देर तक चुप थे, उस बात का दुख है सबको, खास करके उनके फैंस को, बट वो बोले वो बहुत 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 सिग्निफिकेंट है, क्योंकि There is nobody else who has that gravitas वो एक वज़न जो है अमिताभ बच्चन का, वो फिल्म इंडस्ट्री पूरी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में और किसी का नहीं।
hmm हम्म।
तो क्योंकि उन्होंने खड़े होके बोला वो बहुत सिग्निफिकेंट है। बट I उसका क्या इम्पैक्ट है I don't know Pathaan का क्रेडिट श्रेय जो भी है उसकी सक्सेस का, वो जाता है I think Shah Rukh Khan को और जिसने फिल्म लिखी है और बनाई है, जो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉलिटिकल बैलेंस किया है फिल्म में कि आर्टिकल 370 को कश्मीर से हटाना is okay according to the film कि वो ठीक है।
हम्म। hmm हम्म बिल्कुल।
और उस चीज को इरिटेट पाकिस्तान में लोग उस बात से इरिटेट नाराज हुए, हमारे यहाँ पे कोई नाराज नहीं हुआ उस बात से।
नाराज़ हो रहे हैं, नाराज़ हो रहे हैं।
ये फिल्म का
हम्म। उससे मेरी हम हम जैसे लोगों की डिसएग्रीमेंट है। हाँ हम्म।
प्रॉब्लम है, है ना? बट उस उन्होंने फिर ये भी दिखाया है कि पाकिस्तानी आईएसआई एजेंट से इश्क भी है, प्रेम भी है, वो
जी। लेकिन वो पाकिस्तानी आईएसआई एजेंट जो है अपने वहाँ के एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ है, क्योंकि उनके मॉरल जो फैब्रिक है उससे बाहर वो काम था।
खिलाफ है, करेक्ट हाँ। वो इंसानियत इंसानियत इज़ मोर important to Deepika के लिए वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है रादर देन कि एक कोई उनका जो आईएसआई का बॉस है।
हाँ हाँ ढूंढ जी जी।
तो ये politics उन्होंने बहुत इंटरेस्टिंगली उसको प्ले किया है।
Pathaan का भी जो कैरेक्टर है वो वो ऑर्फन है और अफगान गाँव में बड़े हुए फैमिली है उनको जहाँ बड़ा किया गया।
ऑर्फन है। <laughs> उनकी फैमिली है, हाँ। करेक्ट।
अफ़गानिस्तान में एक परिवार ने एक गाँव में बड़ा बड़ा किया।
जिसको और वो, वो मतलब इट्स ऑल वेरी फिल्मी, सब कुछ बहुत फिल्मी है, बट हर एक की हर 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 चीज के नीचे एक पॉलिटिकल अंडरकरंट है हर एक में।
तो हम्म हम्म।
जैसे <coughs> अफगानिस्तान, देर वाज कोई जरूरत नहीं थी उसकी, राइट?
नहीं कोई ज़रूरत नहीं थी अफ़गानिस्तान को लाने की।
आप हाँ, बट आपने लेके आए, तो यही आई थिंक ये यही शाहरुख खान की एक स्पेशलिटी है कि उनके लड़के को जब ड्रैग किया उस केस में, वो चुप रहते हैं, वो बोलते ज़्यादा नहीं है, but there is strength and lot of dignity in his silence.
जी।
He goes about what he has to do. वो कभी चेंज नहीं करते हैं, वो अपनी अपनी बीइंग अ मुस्लिम को वो कभी हाइड नहीं करते।
हम्म।
फिल्म का नाम उन्होंने Pathaan से पाठक नहीं रखा, वो चेंज <laughs> नहीं किया उन्होंने अपना उसमें जो जो वो अपनी मुस्लिम आइडेंटिटी को कभी भी हाइड नहीं करते।
जी। हाइड नहीं करते और कोई बहुत ज़्यादा पब्लिसाइज भी नहीं करते और ना ही ये पब्लिसाइज करते हैं कि उनकी खुद एक इंटरफेथ मैरिज है।
करेक्ट, जैसे कुछ भी नहीं।
ये तो इंटरफेथ मैरिज तो एक तरह से मतलब अटैक का हिस्सा रहा है पिछले साढ़े आठ सालों से।
हाँ।
लव जिहाद का पूरा कैंपेन जो है, सबसे बड़ा जो टारगेट होगा वो तो शाहरुख खान होगा।
हाँ। जी। <laughs> But Gauri's name is Gauri.
जी।
तो uh, <coughs> तो आई थिंक ये ये जो एक स्वैग है I don't know उसको क्या बोले स्वैग को एक जो uh, शाहरुख खान का एक
हम्म। मेरे ख्याल से आपने जो बोला कि जहाँ लोग जाके भूलना चाहते हैं तो शाहरुख खान हमारे यहाँ आपकी बात से जो मैं समझ रहा हूँ जो मेक बिलीव दुनिया है उसका एक तरह से सबसे प्रमुख किरदार है उस दुनिया के।
हाँ। हीरो हैं वो उस दुनिया के। जी।
तो मेक बिलीव है।
हाँ।
मेक बिलीव से आस्था चली गई थी क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोग और संघ परिवार के लोग लगातार कैंपेन करते आ रहे थे, कह रहे थे कि ये जो मेक बिलीव दुनिया है ये एंटी हिंदू है, अगर विलन के तौर पे दिखाया जाता है तो सिर्फ पंडित को दिखाया जाता है, मंदिर के मस्जिद के मौलाना को क्यों नहीं दिखाया जाता।
जी।
इस तरह के कैंपेन अगर आप ढूँढने लगे इंटरनेट पे तो मतलब इतने ज़्यादा आपको इंस्टेंसेस मिलेंगे और ख़ासतौर से बॉलीवुड के लोग ही मिलेंगे।
It's या या या
मैं कितनी बार गिना सकता हूँ कि कंगना रनौत या किसी और ने कुछ इस तरह की बातें कही तो अक्सर अक्सर हमको देखने को मिलेंगी।
अक्षय। हम्म।
लेकिन इसका मतलब क्या ये है कि साढ़े आठ सा, साल से जो लोग एक तरह से जो राजनीति चल रही है उसके जो एडिक्ट्स हो गए थे, the addicts of political hatred और दी और the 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 addicts of the politics of hatred, वो वो ज़्यादा बेहतर होगा। ऐसा है क्या कि वो उससे डी एडिक्ट हो गए या दोनों दुनिया में इकट्ठे रहेंगे कि उस दुनिया में भी और मेक बिलीव दुनिया में भी, क्योंकि उनको दोबारा से एक ऐसी फिल्म मिली है जिसको वो लोग एम्ब्रेस कर सकते हैं?
एडिक्ट आई थिंक जो जो लोग कट्टर हिंदू हिंदुत्व नॉट हिंदू कट्टर हिंदुत्व राजनीतिक हिंदुत्व जो लोग हैं जो अम, उनका तो you know I don't think उनका कोई चेंज होने वाला है।
नॉट हाँ हिंदू नहीं, राजनीतिक हिंदुत्व, वो भी गए होंगे इस फिल्म देखने के लिए।
I am sure वो बहुत सारे बल्कि जोक्स भी मीम्स भी हैं कि प्रोटेस्ट करने गए थे फिल्म देख के आ गए।
जी जी नहीं तो वीडियोस देखे हैं, मतलब पता नहीं कितने सही हैं कितने गलत हैं।
<laughs> तो तो जी तो उस इसमें I don't know कि उनका क्या चेंज हुआ या बट आई थिंक इवन लोग जो जो माइल्डली वर कि हाँ कश्मीर में जो इन्होंने निकाला you know 370 को ये ठीक हुआ। जो भाजपा बीजेपी सरकार के बहुत सारे स्टेप्स को ओके कि हाँ बॉलीवुड में ड्रग्स भी है ये सब भी है। जो उस उस नैरेटिव को जो बाय कर रहे थे आई थिंक उसमें भी उस शाहरुख खान के शाहरुख खान के फैंस हैं and Shah Rukh Khan is different बाकी सब स्टार्स से डिफरेंट है। शाहरुख खान का फैंडम इज़ इंसेन मतलब लड़कियाँ उनकी इतनी मतलब पागल टाइप की फैंस है।
हम्म।
जैसे एक जमाने में हम राजेश राजेश खन्ना को <laughs> देखते थे
राजेश खन्ना के होते थे। जी।
They love Shah Rukh Khan. तो वो आई थिंक वो वही है कि हम आप हमारी हमारी फ़िल्मों से वी लिसन टू यू हमने आपका सब सुना, आपने इन सब हाँ, आपको वोट दिया?
आपकी राजनीति सुनी, आपके पॉलिटिकल ने आपको वोट दिया, लेकिन बॉलीवुड को छोड़ दीजिए।
हाँ, क्योंकि आप ये सब करने के बावजूद आपने हमको कुछ आप अब उनके बेटे को ले गए, उसका कुछ नहीं हुआ उस केस का। आपने सबको अक्यूज़ कर दिया कि सब ड्रग्स लेते हैं, आपका प्रूफ ज़ीरो अंडा है उसके बाद। तो आप क्यों हमको हमारे इस इस में आप क्यों आ रहे हैं इस चीज़ में? ये this is not your business, you please go away from here. This is between them and us. हम you know
2019 के बाद से सबसे ज़्यादा थोड़े ज़्यादा एनर्जी के साथ जो हिंदुत्व का कैंपेन बॉलीवुड को डिस्क्रेडिट करने के लिए था, वो ज़्यादा सुनने को मिला हमको।
हम्म।
2020 और 21 में ऐसा लगने लगा था कि हिंदुस्तान की राजनीति मतलब बॉलीवुड में हिंदुस्तान की राजनीति के प्रेशर की वजह से माइनॉरिटीज़ की जगह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लोग यहाँ तक बोलने आए थे कि ये एक पिक्यूलियर दौर था कि जब दो दशक से ज़्यादा नंबर वन से लेके तीन तक के पोजीशन में तीन खान बैठे रहे। वो दौर कभी दोबारा कभी नहीं आएगा, हिंदुस्तान में लोग ओपनली बोलने लगे थे। तो क्या Pathaan फिल्म की सक्सेस और बाद में जो फिल्म के अंत में जो उसके और जो सलमान खान के किरदार के बीच में जो डायलॉग होता है कि आगे हम ही लोगों को काम करना होगा क्योंकि देश का सवाल है, तो क्या हम ये मान सकते हैं कि दोबारा से माइनॉरिटीज को पॉपुलर कल्चर में एक मेक बिलीव वर्ल्ड में उतना ही अगर टैलेंटेड हो तो और लोग उन्हें अगर चाहते हो तो तो उनको जगह मिलती रहेगी?
जी। हाँ। बॉलीवुड में तो हमेशा, हमेशा, हमेशा एक बॉलीवुड हमारा एक सेक्युलर एक एक एक्सपेरिमेंट भी है, एक शोपीस भी है, जो हम दुनिया को दिखा सकते हैं।
हमारे कॉम्पोजिट कल्चर का मतलब शोपीस था।
हाँ, बिल्कुल हमारी फ़िल्में भी और जैसे आप दिलीप साहब से ले लीजिए या व्हाटएवर you know तो सो इसमें सॉरी आपका सवाल वाज
मेरा सवाल ये था कि क्या दोबारा से जैसे लगने लगा था कि माइनॉरिटी की जगह खतरे में आ गई है, तो क्या माइनॉरिटीज को अब फिर से एक्सेप्ट किया जाएगा?
जी, तीन खान के सामने वो जो लास्ट सीन जो आप बोल रहे हैं, जो आपको बहुत अच्छा लगा <laughs> And it was very cute, बहुत ही क्यूट था और उसमें वो वाकई ही सच है और कोई सुपर हीरो सुपर नहीं है बॉलीवुड में।
हम्म। मेरे को बहुत इंडिकेटिव लगा।
टू टेक ऑन इन तीनों खान के आगे आने वाला, मतलब एक हिट ऋतिक का आएगा, अक्षय का थोड़ा कुछ ना कुछ आ जाएगा, बट इन तीनों के सामने वाला कोई नहीं है अभी। There is nobody. और उनका सरनेम खान है या क्या, लोगों को नहीं मैटर करता। वो बात नहीं मैटर करती। There is a love for them जो जिसके बीच में अब वो नहीं चाह रहे कि अब अब आप प्लीज़ इससे निकल जाइए क्योंकि अब we want our Bollywood back. इतनी दिनों से हम South Indian films they don't appeal to us. South Indian फ़िल्में जो हैं नॉर्थ इंडियंस को थोड़ी एक आधी कोई हम देख लेंगे, दो देख लेंगे, तीन देख लेंगे, बट हमको अपना बॉलीवुड मसाला फ़िल्में हमको चाहिए, उसके बिना हमारा गुजारा नहीं होता है।
hmm. हम्म।
So so they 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 were always here. बीच में ये एक वो एक जैसे लव स्टोरीज फ़िल्मों की होती है ना, बीच में शुरू हुआ लव अफेयर, बीच में विलन आ गया, फिर उसके बाद <laughs> मिलन हो गया हीरो हीरोइन का, तो ये हीरो हीरोइन का मिलन है।
जी। हम्म। देखिए मेरे को एक चीज़ जो लग रहा था Pathaan फिल्म देखते समय, शाहरुख खान की बहुत फ़िल्में आई हैं।
हम्म।
शाहरुख खान को सबसे पहले तो एक रोमांटिक हीरो के तौर पे देखा गया। ये पहली फ़िल्म है जिसमें वो एक्शन हीरो के तौर पे सामने आते हैं, मतलब इतनी बड़ी लेवल पे जो हिट हुई है। दूसरा ये कि उनके फ़िल्मों में ज़्यादातर एक ट्रेडिशन रहा है कि जो मुसलमान भी हो एक्टर, नाम हिंदू होते हैं। राज होगा, विजय होगा, कुछ और होगा, you know, हाँ कुछ और होगा।
सिंघानिया।
लेकिन इसमें Pathaan, Pathaan में मतलब एक कोई एम्बिग्विटी नहीं बचती है कि उनका धर्म क्या है और उसके पीछे मतलब उसको बोल दिया जाता है।
ना।
तो और आपने भी बोला कि इसमें राजनीति को बहुत सटल तरीके से अंदर डाला गया है।
जी।
तो सवाल ये उठता है कि इतना पॉलिटिकल अटैक फेस करने के बावजूद इतनी करेज बॉलीवुड में कैसे आई?
बॉलीवुड में करेज तो नहीं है, शाहरुख खान में करेज है।
हम्म।
शाहरुख खान सबसे डिफरेंट है। He is not like Aamir Khan, he is not like Salman Khan.
Salman Khan.
एक तो उन्होंने कुछ अपनी लाइफ में ऐसा किया ही नहीं है आज तक कि जिससे, जैसे सलमान खान का तो वो केस है शूटिंग का, फिर वो ड्राइविंग वाला केस है, तो उनकी तो you know एक डिफरेंट पर्सनालिटी और डिफरेंट कहानी है।
जी। हम्म। हम्म।
शाहरुख खान ने कभी किसी को तंग नहीं किया, बट वो वो प्लायंट नहीं है। जैसे 2015 में अगर आपको याद हो, आ, वो प्लेन लोड्स बॉलीवुड के लोग आते थे आ, मोदी जी के साथ सेल्फीज लेने।
जी।
आई थिंक 2015, 16, 17, 18, 19 में
हम्म।
2019 में फाइनली शाहरुख खान ने मोदी जी के साथ सेल्फी ली।
जी।
वो पाँच साल छः साल जो भी वो आए नहीं।
वो आए नहीं और वो शायद फाइनली जाके तब आए जब शायद प्रेशर बहुत ज़्यादा कॉन्स्पिक्यूअस।
उनकी फिल्म फ्लॉप हुई, उनकी एक फिल्म फ्लॉप हुई, उसके बाद बट आई थिंक प्रेशर बहुत डाला गया उनके ऊपर और फिर वो आए, फिर उन्होंने एक दो ट्वीट भी करे प्रो मोदी और ये सब आ, करे।
हम्म। हम्म।
बट आप अगर आपको याद हो लता मंगेशकर जी की आ, के फ्यूनरल पे उन्होंने You know he he और उसमें for the yeah and there was some something so uh, touching about it.
जी। Of praying for the soul for someone.
Um, और I think मेरे को तो बोलते भी <coughs> I get emotional. There is that is the power of of his मैं बार बार यही बोलती हूँ उनकी साइलेंस और उनके जेस्चर्स में एक पावर है वो एक कम्युनिकेट कर देते हैं कि वाकई वो he is not somebody who is going to cow down. आप उनके बच्चे को ले जाइए जेल में डाल दीजिए।
तो ये हो जाए कि आपने इतना सब कुछ किया, आपने उनको पर्सनली टारगेट किया, उनको बच्चे को जेल में डाल दिया, वो कभी कुछ बोले नहीं और इतना टारगेट होने के बावजूद उनकी फिल्म आती है जो फॉर्मूले में फिट हो जाती है और दी बिगेस्ट हिट होके चली जाती है। आपने थोड़ी देर पहले आखिरी सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि एक तरह से बॉलीवुड जो है हमारा जो कॉम्पोजिट कल्चर है उसका एक तरह से शोकेस था।
हम्म।
तो क्या आपको लगता है कि Pathaan से दोबारा से वो शोकेस के दरवाजे मतलब खिड़कियां फिर से खुल रही हैं, लोग फिर उसमें जाने लग रहे हैं और शायद हम इसमें उम्मीद लगा सकते हैं कि इससे दोबारा कल्चर और राजनीति का जो लिंक था जो पिछले साढ़े आठ साल से देखा गया, ये अब वैसा नहीं रहेगा। इससे पहले था दोनों की अलग दुनिया थी, एक ब्रॉडली स्पीकिंग हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करती थी, उसी के कल्चर को प्रमोट करती। क्या उस युग में हम लोग वापस जाने की संभावना देखती हैं आप?
नहीं जी, उस यु, उस युग में तो हम वापस नहीं जाएं, जाएंगे क्योंकि ये फिल्म भी इसी युग की है।
जी।
ये इसमें पेट्रियोटिज्म है, इसमें भारत माता भारत माता वो बहुत है इस फिल्म में।
जी। जी। हम्म।
तो इस इस टाइप की फिल्में अभी चलेंगी क्योंकि लोगों का मूड यही है अभी।
जी।
लोगों का मूड है कि हमको देश को बचाना है, हमारा पहली बात हमारा देश खतरे में है, ये ये बहुत इनग्रेन हो गया है सात आठ सालों में।
हम्म।
तो इस टाइप की फिल्में ही चलेंगी अभी।
देश को बचाना है, देश को खतरा है, लेकिन Pathaan हमको बांध के रखेगा।
Yes,
मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ा मैसेज है इस फिल्म का और शायद उसकी कामयाबी का यही सबसे बड़ा कारण है। सुपर्णा जी, हमसे बात करने के लिए बहुत धन्यवाद।
thank you,
पॉपुलर फिल्म, लेकिन बहुत ही गहरा पॉलिटिकल इम्पैक्ट, सोशियोलॉजिकल इम्पैक्ट इस फिल्म का मैं आने वाले समय में रीड करता हूँ, देखता हूँ। धन्यवाद एक बार और।
thank you so much.
तो ये थी Pathaan क्यों सक्सेस हुई। देश बचाना है, देश खतरे में है, लेकिन एक सेक्युलर फैब्रिक को हम नहीं छोड़ सकते। नमस्कार।